नमस्कार। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान की कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम संस्कृत साहित्य विषय के अंतर्गत उत्तर रामचरितम नाटक को पढ़ेंगे। पिछली कक्षा में हमने चित्र दर्शनम के कुछ अंशों को पढ़ा था, जिसमें माता सीता के मनोविनोदार्थ चित्रकार के द्वारा निर्मित रामचरित का दर्शन करा रहे थे। उसमें ताटक वध प्रसंग दिखाया गया था। जृंभकास्त्र को दर्शन कराकर उन्हें प्रणाम करने के लिए राम कहते हैं, भगवती सीता उन्हें प्रणाम करती हैं और क्रमशः यात्रा आगे बढ़ती है। आज हम अवशिष्ट अंक को पढ़ेंगे, जो शेष भाग है उसे पढ़ेंगे। दृश्य पटल पर हम देख सकते हैं, सीता एते खलु तत्कालकृत गोदान मंगलाश्चत्वारो भ्रातरो विवाह दीक्षिता यूयम। अहो जानामि तस्मिन्नेव प्रदेशे तस्मिन्नेव काले वर्ते। प्रसंग में सीता कह रही हैं कि विवाह के समय का ये चित्र है, जिस समय चारों भाई विवाह से दीक्षित हो रहे हैं। तो सीता कह रही हैं, अहो जानामि, मैं जानती हूँ, तस्मिन्नेव प्रदेशे तस्मिन्नेव काले वर्ते, हम उस समय उसी स्थान पर थे, उसी स्थान पर हम थे और पूरे दृश्य को देख रहे थे। राम कहते हैं, एवं समयः सवर्तत इवैष यत्र माम समनन्दयत् सुमुखि गौतमार्पितः अयमागृहीत कमनीय कंकणस्तव मूर्तिमानिव महोत्सवः करः। लक्ष्मणः यमार्या यमप्यार्या मांडवी यमपि वधूः श्रुतकीर्तिः। सीता वत्स इयम् अपरा का? लक्ष्मणः सलज्जा स्मितम् अपवार्य अये उर्मिलां पृच्छत्यार्या भवतु, अन्यतः संचारयामि। प्रकाशम् आर्ये दृश्यतां द्रष्टव्यमेतत्, अयं च भगवान् भार्गवः।
सीता कंपितास्मि ससभ्रमं। रामः ऋषे नमस्ते। लक्ष्मणः आर्ये पश्य अयम आर्येण इत्यर्धोक्ते तूष्णीं भवति। रामः साक्षेपम् अयि बहुतरं द्रष्टव्यम् अन्यतो दर्शय। सीता सस्नेह बहुमानं निर्वर्ण्य सुष्ठु शोभसे आर्यपुत्र एतेन विनयमाहात्म्येन। अब हम इन पढ़े हुए अंशों के अन्वय के साथ भावार्थ को देखेंगे, प्रत्येक पदार्थ को समझेंगे। सीता ने कहा, इमे खलु निश्चयेन तत्कालकृत गोदान मंगलाः तस्मिन् काले विवाह काले संपादितं यत् केशदान रूपं मंगल कार्यम तस्मिन् समये यूयं चत्वारः भ्रातरः सहोदराः। जिस समय गोदान रूपी मंगल कार्य हो रहा था, ये चित्र उस समय का है। इसमें आप सबके सब सहोदर चारों भाई विवाह रूपी संस्कार से संस्कारित हो रहे हैं। पुनः कहती हैं, अहो आश्चर्यम जानामि, मैं जानती हूँ, चिंतयामि, उसको सोच रही हूँ। क्यों? तस्मिन्नेव प्रदेशे, उस समय मैं उसी स्थान पर थी। कस्मिन् समये? विवाह काले समये, यदा विवाह कालः आसीत् तदा अहं तस्मिन् स्थाने आसम्। पुनः रामः वदति, एवं तथा हे सुमुखी, हे सुंदर मुख वाली, एषः अयं स अनुभूतः समयः कालः वर्तते। यह जो है वह अनुभूत समय है। इस समय को जिसने अपने अनुभव में लिया है वही इसे समझ सकता है। हमारे द्वारा अनुभव किया गया यह काल है। जिस समय गौतमार्पितः अर्थात शतानंद ऋषि के द्वारा आगृहीत कमनीय कंकणः, आगृहीत कमनीय कंकणः अर्थात आगृहीतम अर्थात धृतम स्वीकृतम कमनीयम अति सुंदरम कंकणम करभूषणम येन स आगृहीत कमनीय कंकणः अर्थात परिहित मनोहर वलयः, स्वीकार कर लिया है सुंदर वलय जिसके द्वारा। अयम एष तव भवत्याः करः हस्तः मूर्तिमान शरीरी महोत्सव इव माम।
रामम समनंदत आनंदितम अकरोत, अर्थात जो सुंदर कंकण स्वर्ण का आभूषण हाथ में पहनने वाला जो कंगन है वह गौतमार्पितः आसीत, गौतम ऋषि के द्वारा, ऋषि शतानंद के द्वारा तुम्हें दिया गया, तो वह अति सुंदर लग रहा था और उसको देख करके मैं आनंदित हो रहा था, वह कंकण हमें आनंद प्रदान कर रहा था। लक्ष्मण कहते हैं इयम आर्या भवती सीता। लक्ष्मण सीता का चित्र दिखाते हुए कह रहे हैं कि यह आप हैं। इयम एषा अपि आर्या मांडवी, और ये देखो यह जो चित्र है यह मांडवी का है, अर्थात भरतस्य पत्नी, भरत की पत्नी मांडवी का चित्र है। इयम अपि श्रुतकीर्ति शत्रुघ्न पत्नी, यह जो चित्र है यह शत्रुघ्न की पत्नी श्रुतकीर्ति का चित्र है। सीता कहती हैं वत्स इयम अपि अपरा अन्या का, अरे वत्स लक्ष्मण यह दूसरी कौन है। यहाँ पे थोड़ा सा परिहास कर रही हैं सीता, और वो जो चित्र है वो लक्ष्मण की पत्नी का है। लक्ष्मण अपने पत्नी का चित्र नहीं दिखाए, इसलिए सीता स्वयं कह रही हैं कि इयम अपरा अन्या का, यह जो दूसरी है ये कौन है। लक्ष्मणः सलज्जास्मितम, वह लज्जा के द्वारा मुखमंडल दूसरी तरफ फेरते हैं और स्मितेन, स्मितहास के द्वारा, जिसमें केवल अधर स्फुरित होते हैं, दंतों का अवलोकन नहीं होता, ऐसे हास के द्वारा अपवार्य, अर्थात उस बात को हटाते हुए, उसे इग्नोर करते हुए, अये उर्मिलाम मम पत्नीम पृच्छति, ओह भाभी तो हमारी पत्नी उर्मिला को पूछ रही हैं, उर्मिला के विषय में जिज्ञासा कर रही हैं। अस्तु अन्यतः अन्यत् किमपि चित्रम संचारयामि, ठीक है कोई बात नहीं, अब मैं कोई दूसरा चित्र दिखाता हूँ। यह लक्ष्मण अपने मन में सोचते हैं, बोलते नहीं हैं। आप नाटकों में देखेंगे जहाँ पे स्वगतम लिखा होता है उसका अर्थ है मन में सोचा गया, आत्मगतम, केवल मन में वो बात सोची जाती है। लेकिन प्रकाशम जब लिखा होता है तो वह बोल करके कहा जाता है, अर्थात वह प्रकाशित होता है। वाणी जो अंतर्निगूहित है वह प्रकाशित होती है, ध्वनित होती है, तो उसे प्रकाशम, ऐसा प्रकाशम ऐसा प्रयोग करते हैं। तो अपवार्य स्वगतम, अभी हमने जो पीछे पढ़ा था वह लक्ष्मण मन में सोच रहे थे, और प्रकाशम अब वह बोल कर बता रहे हैं। क्या कहते हैं? आर्ये दृश्यताम अवलोक्यताम एतत्, यह देखिए। दूसरा चित्र दिखाते हुए कहते हैं एतत् चित्रम अवलोक्यताम अयम एष च भगवान भार्गवः, ये भगवान भार्गव हैं, अर्थात भृगुपुत्र हैं। भृगुपुत्र कौन है? परशुराम, उनके पिता का नाम है ना, इसलिए भृगुपुत्र भार्गव वंशीय हैं परशुराम। तो अयम भगवान भार्गवः, ये भगवान भार्गव हैं। सीता ससंभ्रमम, वो भयभीत हो जाती हैं क्योंकि उस समय उन्हें याद आता है धनुष यज्ञ के प्रसंग का स्मरण हो आता है और वो उस क्रोध मूर्ति ऋषि को स्मरण करके पुनः भयभीत हो जाती हैं। और कंपिता अस्मि कहती हैं, मैं तो कंपित हो गई, हृदय मेरा प्रकंपित हो गया, भयभीत हो गया उनको स्मरण करके, उनका चित्र देख करके, क्योंकि तत्कालीन घटना उनके मस्तिष्क में पुनः स्फुरित हो जाती है। राम, राम कहते हैं, ऋषे नमस्काराः तुभ्यम, हे मुनि आपको नमस्कार है, ऋषि आपको नमस्कार है। हम फोटो को ही देख के, उस चित्र को ही देखकर प्रणाम करते हैं। लक्ष्मणः वाक्य समापनात् पूर्वमेव, राम बोल रहे हैं तब तक वाक्य पूरा नहीं हुआ, उसके पूर्व में ही, वाक्य समाप्ति के पूर्व में ही बोल पड़ते हैं। क्या? आर्ये सीते पश्य अयम परशुरामः आर्येण रामचंद्रेण इत्यर्धोक्ते इति। लक्ष्मण अपनी पूरी बात नहीं बोल पाते और आधी बात बोलते हैं कि हे सीते, सीता माता, आप देखिए, अयम परशुर, ये परशुराम हैं, आर्येण रामचंद्रेण, आर्य रामचंद्र के द्वारा, इतना बोल पाते हैं कि लक्ष्मण को राम रोकते हैं। साक्षेपम अर्थात आक्षेप करते हैं। आक्षेप उसे ही कहा जाता है कि पूर्व की बात को रोक करके दूसरी बात का आरंभ कर दिया जाए। तो राम आक्षेप करते हुए कहते हैं, ऐ बहुतरम द्रष्टव्यम बहुकिमपि द्रष्टव्यम, देखने के लिए और भी बहुत कुछ है। अन्यतो दर्शय, अन्यत्र चित्रितम दर्शय, अर्थात अभी बहुत सारे चित्र देखने हैं, आप और कोई चित्र दिखाइए। ये इस चित्र को अलग करने का संकेत करते हैं, क्योंकि उस चित्र को देखने से सीता के मन में भय उत्पन्न हो सकता है, मन में कष्ट हो सकता है, विभिन्न प्रकार की विभत्सनाएं मस्तिष्क में आ सकती हैं और वह वर्तमान समय में सीता के लिए उपयुक्त नहीं है। जितना शांत चित्त होगा सीता के गर्भ में पल रहे पुत्र उतने सुरक्षित और अच्छे होंगे। इसीलिए राम ने उन चित्रों को अलग कर दिया। आगे सीता कहती हैं, सस्नेह बहुमानम स्नेहेन बहुमानेन च सहितम अवलोक्य, बहु सम्मान पूर्वक चित्रों को देख रही हैं और जब राम ने कह दिया कि दूसरा चित्र दिखाइए तो वह सम्मानपूर्वक दूसरे चित्र को अवलोक्य देख करके कहती हैं, क्या आर्यपुत्र अनेन विनय माहात्म्येन शोत्कर्षता कथन रूपेण सुंदरम शोभसे। अर्थात आर्य, आपने वहाँ पर इस जो विनय का प्रदर्शन किया था, परशुराम के समक्ष जितने विनम्रता पूर्वक राम प्रस्तुत हुए थे, उस विनम्रता से राम का उत्कर्ष और बढ़ गया, राम का माहात्म्य और बढ़ गया, कम नहीं हुआ, क्योंकि हम जितने विनम्र होते हैं उतना महान बनते हैं। तो राम के साथ भी वहाँ ऐसा ही घटित हुआ था। उस कोप की अवस्था में राम ने जो अपना प्रदर्शन किया था, जो विनयशीलता का प्रदर्शन था, वह विनय महात्म्य राम को और अधिक महान बनाया, ऐसा सीता कह रही हैं कि इस विनय महात्म्य के द्वारा आप अत्यंत सुशोभित हो रहे हैं। अभी पढ़े हुए इन पदों में हम कुछ व्याकरण के अंश देखेंगे। जैसे एक पद आया था समनंदयत, जो सोने के कंकण थे वो राम को आनंद प्रदान किए। इस समनंदयत पद में सम उपसर्ग पूर्वक नंद धातु है, जिसमें णिच प्रत्यय करने पे लंग लकार के प्रथम पुरुष एक वचन में यह रूप बनेगा। ऐसे ही सुमुखी, शोभनम मुखम यस्याः सा सुमुखी, और सुमुखी शब्द का संबोधन का एक वचन रूप होगा सुमुखी, जैसे नदी होता है। ऐसे ही आगृहीत कमनाय कंकड़ः, कुछ टंकण यहाँ अलग दिख रहा है, आगृहीत कमनाय कंकड़ः, तो यहाँ आगृहीत कमनीय कंकण होगा। आगृहीत कमनीय कंकण का अर्थ है कि जिन्होंने कंकण का ग्रहण कर लिया है। तो आंग उपसर्ग पूर्वक ग्रह धातु से अक्ता प्रत्यय करने पे आगृहीत पद बनेगा, और आगृहीतम कमनीयम कंकणम येन सा, ऐसा बहुव्रीहि समास करेंगे तो आगृहीत कमनीय कंकण। महोत्सवः महान च असौ उत्सवः महोत्सवः, यह कर्मधारय समास है। विनय माहात्म्येन विनयस्य माहात्म्यम विनय माहात्म्यम, यह षष्ठी तत्पुरुष समास है। आगे हम मूल पाठ पढ़ेंगे जो इस क्रम को, कथा को आगे बढ़ाएगा। लक्ष्मणः एते वयम अयोध्याम प्राप्ताः। अब लक्ष्मण कहते हैं कि हम अयोध्या को प्राप्त हुए। विवाह हुआ, विवाह के अनंतर जो चित्र का क्रम है वो अयोध्या का दृश्य है।
उस दृश्य को देख के राम साश्रुम स्मरामि हंत स्मरामि, उन चित्रों को देख के राम के आंख में अश्रु आ जाते हैं और कहते हैं, हाँ मैं इन्हें स्मरण कर रहा हूँ। जीवत्सुतात पादेषु नूतने दार संग्रहे मातृभिश्चिन्त्यमानानां ते हिनो दिवसा गताः। वो दिन बीत गए, ऐसा राम कह रहे हैं। यह सूक्ति है, अत्यंत प्रसिद्ध सूक्ति है। आगे कहते हैं, इयमपि तदा जानकी प्रतनु विरलई प्रांतोन्मीलन मनोहर कुंतलैर दशन कुसुमैर्मुग्धालोकम शिशुर्दधती मुखम ललित ललितैर्ज्योत्स्ना प्रायैरकृतिम विभ्रमैर्रकृत मधुरैरम्बानां मे कुतूहल मंगकैः। लक्ष्मणः एषा मंथरा रामः सत्वरम अन्यतो दर्शयन् देवी वैदेही इंगुदीपादपः सोऽयं शृंगवेरपुरे पुरा निषादपतिना यत्र स्निग्धेनासीत् समागमः। लक्ष्मणः विहस्य स्वगतम अये मध्याम्बा वृत्तम अंतरितम आर्येण। इन पदों के हम अन्वय के साथ प्रत्येक पदार्थ को अब देखेंगे। लक्ष्मण कहते हैं, एते वयम अयोध्यां प्राप्ताः। अब हम इन चित्रों के क्रम में अयोध्या को प्राप्त हुए, अर्थात आगे के जो लिखित चित्र हैं वो अयोध्या के हैं। राम साश्रुम अश्रुपात पूर्वकम, नयनों में जल आ जाता है और राम कहते हैं स्मरामि, हाँ लक्ष्मण स्मरण कर रहा हूँ मैं। तात पादेशु पितृचरणेशु, तात का अर्थ होता है पिता, पितृचरण के जीवित रहते समय जब वह जीवित थे, प्राणम दधत्सु दार संग्रहे, अर्थात उस समय दाराणाम संग्रह दार संग्रह तस्मिन दार संग्रहे, अर्थात विवाह काले जब हम सबका नवीन विवाह हुआ था, नूतने मातृभिः जननीभिः चिन्त्यमानानां लाल्यमानानां नः अस्माकं ते पूर्वानुभूताः, अर्थात हम लोगों का नूतन विवाह हुआ था और माताओं के द्वारा सब स्नेह को प्राप्त हो रहे थे, सभी लालित हो रहे थे। उस समय अस्माकं ते पूर्वानुभूताः, वह पूर्व की अनुभूति का मैं स्मरण कर रहा हूँ। निश्चयेन दिवसाः गताः, वो दिन बीत गए जब पिता और माता सबका आशीर्वाद हम लोगों को मिला करता था, क्योंकि अब तो पिता रहे नहीं। इसी घटना को स्मरण करके राम अश्रु से युक्त हो जाते हैं, राम की आंख में आंसू आ जाते हैं, क्योंकि अब तो केवल माताएं ही घर में अवशिष्ट हैं, वही रह रही हैं, पिता की सत्ता घर में शारीरिक रूप से नहीं है। आगे कहते हैं, इयम एषा अपि तदा विवाहात् परम जानकी देवी सीता। ये देखो, ये सीता है विवाह के पूर्व की अवस्था, जिस समय विवाहित होकर के आई थी तब की सीता का चित्र दिखा रहे हैं। कैसी हैं इस श्लोक में वर्णित है। उनकी स्वाभाविक जो क्रियाएं हैं, उनकी जो सुंदर छवि है, वह हम देखते हैं। प्रतनु विरलैः प्रतनूनि च तानि विरलानि तैः अति सूक्ष्म निबिड़ैः, अर्थात अत्यंत सूक्ष्म निबिड़ वाली सीता। प्रांतोन्मीलन मनोहर कुंतलैः, प्रांतोन्मिलन्तः अर्थात कपोल के प्रांत में, गाल के दोनों भाग में जो लटकते हुए बाल हैं, स्फुरन्तः तैः मनोहरैः कुंतलैः, सुंदर सुंदर मनोहर मन को हरण करने वाले कुंतल अर्थात केश, जो सुंदर सुंदर केश हैं, उन केशों के द्वारा सुशोभित हो रही हैं। दशन कुसुमैः, दशन अर्थात दांत, कुसुमैः कुसुम के समान जो दशन हैं, कुसुम तुल्य दंतैः, कुसुम के तुल्य पुष्प सदृश दांतों वाली, मुग्धालोकम अर्थात जिसका आलोक, जिसका दर्शन मुग्ध करने वाला है, दर्शनीय मुख वाली, आननम दधति धारयंती, ऐसे मुख को धारण करने वाली शिशु। यहाँ पे सीता को शिशु का प्रयोग किया कि शिशु अर्थात पूर्ण रूपेण प्रौढ़ नहीं है, ऐसी अप्रौढ़ा सीता। इयम जानकी अपि, ऐसा सीता अपि ललित ललितैः मनोहरात अपि मनोहरैः, अर्थात मनोहर से भी अत्यधिक मनोहर, सुंदर से भी अत्यधिक सुंदर, ज्योत्स्ना प्रायैः अर्थात कौमुदी के सदृश, जिस तरह से चंद्रमा की कौमुदी अत्यंत मनोहर होती है, मन का हरण करने वाली होती है, वैसे ही सीता भी हैं। अकृत्रिम विभ्रमैः, कृत्रिमता बिल्कुल नहीं है। मुखमंडल को भासित करने के लिए किसी कृत्रिम आलेप का प्रयोग नहीं किया गया है, अपितु स्वाभाविक विलासैः, स्वाभाविक सुंदरता से युक्त है, स्वाभाविक लावण्य से युक्त है। मधुरैः अंगकैः, मधुर प्रिय लगने वाले जिसके अंग हैं, जिसके शरीर के अवयव हैं, वो मम अम्बानाम जननीनाम, हमारी जो माताएँ हैं कौशल्या आदि, तासाम मातृणाम कुतूहलम अकरोत, उन माताओं के लिए जो कौतूहल का विषय बना, कौतूहल जिसने किया, ऐसी सीता के इस चित्र को जरा देखो। वह सीता का पुरातन चित्र दिखा रहे हैं, विवाह के पूर्व का चित्र दिखा रहे हैं कि देखो कैसी सीता उस समय दिखती थी, जो माताओं को सदा आनंदित किया करती थी। लक्ष्मण, लक्ष्मण बोल पड़ते हैं यह सुनने के बाद कि देखो देखो ये अगला चित्र कैसा है। ऐसा मंथरा, अर्थात ये मंथर वृत्तांत यहाँ से प्रारंभ होता है और कहते हैं देखो ये मंथरा का चित्र है। राम सत्वरम शीघ्र ही उस चित्र को हटाते हैं और कहते हैं अन्यतो मंथरा वृत्तांत सूचक स्थलात् अन्यत्र दर्शयन अवलोकयन। मंथरा के उस चित्र को हटाते हुए कहते हैं कि कुछ और दिखाओ, इस वृत्तांत की अभी आवश्यकता नहीं है। संप्रति इदम वृत्तांतम नोचितम, यह वृत्तांत संप्रति उचित नहीं है। देवी प्रिय वैदेही सीते, सीता को संकेत करते हुए राम कहते हैं, श्रृंगवेरपुरे, अर्थात श्रृंगवेरपुर जब वह वन गमन करना प्रारंभ किए थे तो प्रथम उनका प्रवास श्रृंगवेरपुर में हुआ था, जहां पर निषाद राजगुह से मिलन होता है। तो श्रृंगवेरपुर नामक स्थान की तरफ संकेत करते हुए कहते हैं, एष पूर्वदृष्ट है, ये देखो तुम्हारे द्वारा पूर्व में देखा गया है। क्या? इंगुदी पादपः, इंगुदी का वृक्ष है। इंगुदी पादप भी उस चित्र में दिखाई पड़ रहा है। तो उस तापस तरु को दिखाते हुए कह रहे हैं कि वन गमन के समय पूर्व में तुमने स्नेहयुक्तेन परम भक्तेन निषाद पतिना गुहेन समागमः साक्षात्कारः आसीत्। यहीं पर निषाद राज गुह के द्वारा प्रथम साक्षात्कार हुआ था, प्रथम मिलन हुआ था। इस इंगुदी पादप को देखो। लक्ष्मण विहस्य सस्मितम हंसते हैं और हल्के हास के साथ मन में विचार करते हैं, आत्मगतम मन में विचार करते हैं, अये अहो आर्येण श्रीरामेण मध्यमांबा वृत्तम कैकेय्याः चरितम अंतरितम।
अर्थात मध्यम मध्यम जो माता, मध्यम माता कौन है? कैकेयी। तो मंथरा से वन गमन के बीच में जो पूरा का पूरा प्रसंग था, राम ने उसे अलग कर दिया, क्योंकि संप्रति गर्भवती सीता हैं, उनको उस वृत्तांत में डालकर दुखी करना उचित नहीं है। इसीलिए राम ने उस वृत्तांत को अलग करते हुए कहा कि देखो देखो, हम निषाद राज गुह से यहाँ प्रथम मिलन हुआ था। तो लक्ष्मण मन में ही ये बातें कह रहे हैं कि मध्यमांबा वृत्तांतम अम कैकेय्याः चरितम निगूहितम उन्होंने हटा दिया। इस अनुच्छेद में आए हुए कुछ पदों को हम देखते हैं। जीवत्सु, जीव धातु से क्षत्रि प्रत्यय करेंगे तो सप्तमी के बहुवचन में यह रूप बनता है जीवत्सु। ऐसे ही चिंत्यमाना नाम, चिंत धातु है, इससे कर्म में शानच प्रत्यय करेंगे, कर्मणि प्रयोग होगा तो षष्ठी के बहुवचन में रूप बनेगा चिंत्यमाना नाम। प्रांतोन्मीलन मनोहर कुंतलैः, यह बड़ा वाक्य है, आ, पीछे भी हमने इसे पढ़ा था। प्रांतयोः उन्मीलन्तः प्रांतोन्मीलन्तः, यह सप्तमी तत्पुरुष समास है। मनोहराः कुंतलाः मनोहर कुंतलाः, यह कर्मधारय समास होगा। और प्रांतोन्मीलन्तः मनोहर कुंतलाः, प्रांतोन्मीलन मनोहर कुंतलाः कर्मधारय समास करेंगे। तैः प्रांतोन्मीलन मनोहर कुंतलैः, अर्थात मुखमंडल के दोनों तरफ लटकते हुए जो मनोहर बाल हैं उन केशों के द्वारा शोभा प्राप्त करती हुई सीता, ऐसा पूरा भावार्थ होगा। दशन कुसुमैः, दसनाः कुसुमान इव, जो दांत हैं वो कुसुम के कुसुमानि इव, तैः दसन कुसुमैः, अर्थात कर्मधारय समास होगा, कुसुम के समान दांत वाली। उस मुग्धालोकम, मुग्धः आलोकः यस्य तत् मुग्धालोकम, यह बहुव्रीहि समास होगा। और अकृत्रिम विभ्रमैः, अकृत्रिमाः विलासाः येषां तैः अकृत्रिम विभ्रमैः, यहाँ पर भी बहुव्रीहि समास होगा। हम संक्षिप्त में इस पाठ के सार को देखेंगे कि राम के प्रशंसा वचन को सुन करके आनंदित सीता राम के साथ चित्र देखना आरंभ करती हैं और प्रथम वे चित्रों को देखती हैं जिसमें सबसे पहले ताटका का वध होता है और उससे संतुष्ट महर्षि विश्वामित्र राम को दिव्यास्त्र देते हैं, जृंभकास्त्र प्रदान करते हैं। राम के वचन को सुन करके सीता देवी उन दिव्यास्त्रों को प्रणाम करती हैं और सीता कहती हैं कि इन दिव्यास्त्रों से उनकी संतति भी सुरक्षित होगी, इन्हें इनसे आशीर्वाद प्राप्त करेगी। इनको जिस प्रकार से राम ने प्राप्त किया है, भविष्य में वो भी प्राप्त करेंगे। सीता राम को कहती हैं कि उनके इस वचन से वो अनुग्रहित होती हैं। ऐसे ही लक्ष्मण फिर मिथिला वृत्तांत से आगे चित्रों को प्रदर्शित करते हैं, जिसमें विवाह का चित्र दिखाया जाता है, सीता का सौंदर्य वर्णित होता है और सीता सौंदर्य के साथ साथ वशिष्ठ आदि का जो सत्कार है, शतानंद के द्वारा दिया गया जो स्वर्ण कंकण है, ये सारी बातें वहाँ पर वर्णित होती हैं। आगे इसी क्रम में भरत के पत्नी मांडवी, श्रुतकीर्ति और सीता लक्ष्मण की पत्नी उर्मिला को देखती हैं, उनके विषय में परस्पर चर्चा करते हैं और पुनः परशुराम के पौरुष का वर्णन करते हैं, लेकिन उससे राम अपवारित करते हैं। ऐसे ही मंथरा का प्रसंग जब आता है तो उस प्रसंग से भी राम अपवारित करते हुए निषाद राज गुह के प्रसंग को मनोरम रीति से वर्णित करते हैं और इंगुदी पादप को दिखाते हुए कहते हैं कि इसी इंगुदी पादप के समक्ष निषाद राजगुह से साक्षात्कार संपन्न हुआ था। तो इस प्रकार हम लोगों ने आज चित्र दर्शन नामक यह अंश पढ़ा और यह अंश इस प्रकार से द्वितीय भाग पूरा होता है। शेष अवशिष्ट जो चित्र दर्शन का द्वितीय भाग होगा वह हम पंचदश अध्याय में पढ़ेंगे। धन्यवाद।